एक बार पढ़ेंगे तो दस निर्मत नाजिल हो गई, दस गुना माफ हो गई, और दस दर्जे भी गुलन हो गई, चितनी ज़्यादा जो कसरत से लाग रसुल सलम को दरूत बेशता है तो वो उसके लाग रसुल सलम के ज़्यादा जन्नत में करीब होगा फिर बीमार हो जएतों क्या करें? सबसे ज़्यादा हम जेसे ही बीमार है तो दुऐ आला से, कर दूद की कसरत करे हं, हम दुरूत बेचे, दूद बेचे Alhamdulillah Alhamdulillah Yafqʰu Koli Alhamdulillah हम सब यां हफतेवारी दर्स कुरान के लिए जमा हुए है इस मुक्तसर से वक्त में दूरूद और सलाम इस उन्वान के तालूप से चन्द बातें रखने के कोशिश करूँगा दूरूद और सलाम इस उन्वान को इन्तिखाब करने के वज़े ये भी है कि कई लोग इसको या तो इल्म की कमी की वज़े से कई लोग इसको जाति कर देते हैं और अपने हिसाब से मुबाइल वे आप देखें दुरूद की फजिलत और वो ऐसी फजिलत जो साबित नहीं यह वो भी इसमें चलती है या फिर लोग कोई सीरे से इंकार कर देते हैं वो इसकी ऐसी फजीलात आता है यह वाकी साबित है तो उसका भी इंकार कर देते हैं तो इसके तारे से बहुत साइदा गलत तेमिया है दूरूद और सलाम तो सलाम क्या है, दुरूद क्या है, किसे बहुत बेज़ा जाएगा, अल्लाग रसुले नहीं क्या तरीके बताएं, सहाबा का अमल क्या था, तो वही चीज़ है अज हमको जानने की ज़रोत है इसके तालुक से, ताकि हमको मालूम पड़े कि वाकी दुरूद क्या है, और किस जिस तरह से बेज़ा जाएगा है, जिस तरह से आज अपने हिसाब से लोगों ने बनाये दुरूद वो, या फिर जो उन्होंने सलाम के तरीके बना लिया हूँ, तो वही चीज़ें कि क्या हधीसों से थाबीत है, तो दलीलों के साथ हम इसको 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 इसमें देखने की दुरूद के ऊपर, लेकिन वह उनके जो तरीके में अलग-अलग और दुरूद उनके अलग-अलग बाखी, इसके यहमिएट और फजीलत के किसी का इंकार नहीं है, तो दुरूद, अब दुरूद के तालُّक से नचन बाते देखें कि दुरूद क्या है, क्योंकि इसके त तालुक से भी हम देखते हैं कि तमाम तरह की इसमें गलत फीमिया है बहुत जादा इसके अंदर गलत फीमिया है और ये तो हमारा जो सलाम का बाप था ये क्या था कि ये उसका था जो मुसलमान मुसलमान से सलाम करता है माचरती उसके अंदर वो था जो साबित नहीं है या फिर जो है कई लोग जो है दुरूद या तो भेजते नहीं या फजिलत नहीं जानते या बहुत ज़्यादा उसमें गुलू कर जाते हैं आगे बढ़ जाते हैं या जो जो साबित है वो भी नहीं मानते कि नहीं नहीं यह सा नहीं होता है तो जो हमको ब पादीनी और इमानी फरीजा है इमान में से है कि Allah की रसुल्य सलम पर दुरूइश बेजा जाए तो ये इमानी उसका फरीजा है और दुरूइश बेजने की कई सारी फजीलत है और इसको जो नहीं पढ़ता उसके लिए वईद भी है तो गुनेगार भी है ढोनों चीजे इसक अंदर मिलती है तो हमको गोर करने की यह भी जरूत है कि अल्ला के रशूल मुसलमान हैं जिसकी वज़े से हम अगर अगर अमल करते रहें तो इशारला हम जननत चले जाएंगे यह उनके बताए हुए तरीके से तो हम नहीं दे सकते हैं उनको क्या दे सकते हैं युद्ध अल्लाriminal विफिला स Incredselling तो अल्ला की नियुद एब इनको ये तरीक़ तो ये है कि हम उनके जो तालीमात है उस तालीमात को अमल करें वो तालीमात को आम करें एक तो ये तरीका है और दूसरा तरीका जो उन्होंने बताये कि मुझे तुम किसे क्या दे सकते हो तो उन्होंने बताए दुरूद तो सबसे वहत्रीन चीज़े कि उनको दुरूद और सलाम भेजा जाए और यह हम दे सकते हैं हलागि इसे भी आप अप अहिसान हम चुका नहीं सकते तो यह आप आप अहिसान दुनिया में उनका दे सकते हैं हम उनको कुछ दे सकते हैं इसलाम हम तक भेजा है तो हम यह दे सकते हैं और यह तौफा रहिम्यत इसकी बहुत जादा है और आर ओर ऩ। रसूल सललल्ला वष्बर पर जहा है इसके तालूप से अइन नस्तौब قرآن में फरमाया, इनको दुरूद बेजा जाए, तो इससे इसकी जो अहमियत और फजिलत मालूम बढ़ जाती है, तो आल्ला ने खुद قرآن में फरमाया, सूरह अजाब, सूरह अजाब, सूरह नमबर 33, आयत नमबर 56 में लाने फरमाया, इननलाह मलाइकतु ये सुलूना अलनन्नभी, या यहुलजीन आमनु सल्लू अलहियु सल्लिमु तसल्मा, के लोगों जो इमान लाए हो, तो तुम अल्ला के रसुल सल्लम पर दुरूद भेजो, और अल्ला भी क्या करता है, अल्ला भी उन पर रह्मते नाजिल करता है, और फदिष्टे उनके लिए रह्मत की दुआ करते हैं, तो इसको तुम भी अल्ला के रसुल सल्लम पर दूरूद भेजा करो, अब यहां पर जो है, कुछ लोग इसका माना अलग लग लेते हैं, यहां जाका लोगों में एक्तिलाब हो जाता है, य यहीं लैकिन यह बहुत इंतियाई और बहुत ही मतलब ज्ञादा होगा, वो हो जाएगी कि अल्ला क्विए व्ल्ला है तो अल्ला करता है, तो इसका माना अगर मतलब यह लेंगे, नह года हुर दूरूद भेहएं तो इसका मतलब यह optimistic है, इसका माना ऐगे है कि एक यह इसका मा आप ﷺ पर बहुत महरवान है आपकी तारीफ करता है तो आपके काम में बरकत देता है और आपके दर्जात को बुलंद करता है कोई आपकी तारीफ करें आपकी काम में उनको बरकत देता है और रहमत की बारिश करता है यानि उनके उपर रहमत नाजिल करता है ये अल्ला का माना है कि अल्ला करता है तो अल्ला के दुरूद बेजने का माना ये है फरिष्टो का क्या है कि फरिष्टो का माना है कि वो आप से मुहबबत रखते हैं और आपके उचे दरजे की वो दुआ करते हैं ये जो फरिष्टो का माना है हमारी लिए का है कि मुसल्मानों के माई कि आप उनके हक में दूाय करें और अल्ला आप पर भी फीर क्या होगा कि रहमत और बर्कते नाजिल करेगा आप अगर दूा करें और अल्ग यह तो इसके अंदर इक्तिलाफ यह है तो इसमें थोड़ा सा है कि हमको उसको समझने की ज़रुत है तो इसका तीनों का माना अलग अलग है अलगा माना यानि कि उन्हों रह्मत बरकते नाजिल करता है और फरिश्ते उनके लिए दुआ करते हैं और हमारा भी कि हम उनके लिए दुआ करते हैं जो यह उसके बदले भी हमारे ओपर भी रहमत बरकते होती हैं तो दूरूद जो है अलगे अलगे लेकि सिलाम अलगे कि हमको समझने की जिए जोए दोनों अलग अलगे और सिलाम अलगे और यह अबुदाउट की रिवायत है अब उत्रूद नमबर 5546 डूरुद भी बाद इसके स्ञारते पारा से वे, ध्या उक्रा वंप सलीड है और अडिया उन्हे बादाय की पाह से ज़ाता दिने ज़्दाते हैं तो दूरुद सलाम की इतनी ज़्यादा है कि एक बार हम दूरुद भीजेंगी तो दस रहमते हम पर नाजिल होगी, इतनी जादा इसकी फजिलात है, इसा ही मुस्लिम की रिवायत है, अधीस नंबर 408, कि अल्ला की रसुल सलम्हें है, जो नभी पर एक मर्तबा दुरू दो सलाम भेजता है, तो अल्ला ताला उस पर दस रहमतें भेजता है, यहीं वो एक बार यहीं रिवायत है, अधीस नंबर 1200 पिचाड़ों, कि जो कोई, अल्ला की रसुलिम खुद पर मुझे जो कोई मुझे पर दुरूद, एक मर्तबा दुरूद को सलाम भेजेगा, तो अल्ला ताला उस पर दस रहमतें आजिल फर्माएगा, और उसके दस गुना को माफ कर दिय जाएंगे, और उसके दस दरज़े बुलंद कर दिय जाएंगे, कितनी विखार फजीलत होगे, मैंने इसे फिर एक बार पढ़ना है, एक बार पढ़ेंगे तो दस नुमते नाजिल होगई, दस गुना माफ हो गए और दस दरिजे भी बुलंद ओकर एक दरिजा क्या है एक दरिजा और अल्ला देने वाला है ओ दरिजा एक दरिजा इतना बड़ा है कि हम उसको यह तस्ववल नहीं कर सकते तो जो जितनी ज़्यादा दुरूद तो स्लाम बेजेगा तो उसको यतनी ज़ाधा जहेए उसको अजरसभाद मिलेगा और اللہ कि रसुलboo के करीब भी हो जाएगा जितनी ज्मदा जो कसरच़्ा से लिं करीब भी हो जाएगा कि मेरे करीब कयामत के दिन नजदिक वहगा ज़ो मुझ पर सबसे ज्यदा दूरूद ज्रूद के सलाम भीजता था यहीजिव मैं जो सबसे ज्यदा भीजता है तो वो अल्ला की रसुल्ह सल्म के ज़्यादा करीब होगा उतने ज़्यादा नस्दिक हो जाएगा वो इसकी फजीलत क्या है एक साभी फरमाते हैं ये सुर्ण तिर्मिजी की रिवायत है अधिस नमबर 2457 अधिस काफी तवील ये लंबी है लेगे उसमें जो है कि अवई बिन काफ रजी लान ये फरमाते हैं अधिस का अधिस के लिए रखो तो अलाहिजी रेसुल ने फरमाया है कि जितना तू चाहे इतना रख तो उन्हों ने कहा कि क्या में एक तिहाई रख लूँ यानि एक का पाउई सा 25 परशें रख लूँ तो अल्लाग रसुले सलम कि अगर तू इसा करता है तो तिरे लिए बेतर है और ज़्यादा करे तो तिरे लिए और बेतर है तो अल्लाग रसुले सलम ने फरमाया तो उन्हें कहा कि क्या मैं फिर आदाव दे दू आदाव दे दू तो अल्याती एंट अधैने ने फर्माए कि हाँ आदा वक्त दे लकिन इसे भी ज्याद़ा करे तो तरे लिए और बहतर है तो फिर उन्हें ने का किया मैं जो है पूरा वक्त दे दू तो अल्लैती एखिने ठीजा आदा सुझा ने विसे थे जाने लिए हम आज देखते हैं कि इतना तो कोई दिरूद नहीं भेशता इतनी ज़्यादा फजीलत है कि सारे गम तकलीफ दूर करने का जरी आप हम मारे मारे फिरते हैं ये तकलीफ पहुच गई बिमार हो गया वो हो गया वो हो गया तो बिमार हो जाएं कि तकलीफ आपका गम वो सब चीजे विमारी आपकी दूर हो जाएगी तो हम करना चाहते हैं तो हम इससे मेरूम में कर रहना चाहते हैं नहीं रहना चाहते हैं तो हम कसरत से लाग रसुलों में दुरूद और सलाम भेजें एक तऺ कहता है कि पूचता ही नहीं है और दूसरा थ orada कहता है नहीं पूचता है भी कषड़ने हम पचला जाता है तो बाकि मैं हकिकत क्या है तो अकstudy के हम उसमें देखें तो यहाँम को मिलता है कि कोई दुनिया के किसी भी कोने के अंदर से अगर अल्ला के रसुल स्लम पर दुरूद वू सल्लाम भेजता है, तो अल्ला के रसुल सलम किफुद P. ऑर गुर्यत किरा रही है जो उनका दुरूद वून वूस्ता है ४ुर्यत कीराए के नहीं पुस्ता है वो किया रहा है डिरेक्ली पहुंसता है और एक किराए के नहीं पहुंसता है लेकिन फरिष्टे उसको लेकर जाते हैं और फरिष्टों की स्पीट का मंदजा लगा सकते हैं क्या कि आई तो इसाहट आस्मन मं कितना टाइम लगे है और फरिस्टोव, फरिस्टों के लिए ओज ए आखुञ में, आप इनके लिए आता है, जिन्हों के लिए आता है, श्यातिन के लिए आता है, कि यह उड़के फोरंसे चले जाते हैं, आप देखे फोरण से जाते हैं यह जो जाते हैं और बात जब फरीष्टे जब अल्ला से जो फरीष्टे जब एकामात लेकर आते हैं और आपस में डिस्कसन डिस्टुबूट करते हैं दूसरे पर जो फरीष्टा होता है और लेकर आता है और लेकर करता है दूसरे फरीष्ट हम तो बीश मांगो इसके उपर वह लानत पड़े शियातिन पर, तो हम ऊपने के लिए लिए इसलिए होथा तो उसको फेका जाता है तो उसके बाद भी वह क्या करता है कि वह मरने वाला होता है लेकिन फिर भी आकर वो जो जिससे ने उसको भीजा जो यह रेते हैं काम करने वाले जादू टोले वाले जो करते हैं उस तक वो पोचाने के लिए वो मरते-मरते भी आकर कुछ ने कुछ बाद कीये जाता है ये अलाहकर तो हम खुद फरमया इसके अंदर इसमें अक्तिलाफ नहीं बीच का एक चीज हम से मिस हो रही है पस इत्ता तर इसके अंदर है और ये सुनन नसाई की रिवायत है अल्लाग रसुल्ह सल्म फर्माते है हदीस नंबर 1280 कि जमीनों के अंदर फरिस्ते फेले हुए हैं और मेरी उम्मत का सलाम मुस्त तक पुहुचा देते हैं ये सुनन नसाई की रिवायते तो सब जगे अल्ला ने फरिस्तों को फेला रखा है और जिसी आप दुूर्श सल्म करते हैं बोटा जिया जाता है और यहां तक कि अल्लाग रहникомता है नहां तक फरमाया कि जो तुमारा दूरूद और सलाम मुश्थ पहुचा दिया जाता है यहां तक कि जब मैं यहां कि कब्र में होता हूं और कबर के अंदर मेरी रूँ को लोटा दिया जाता है और मेरी रूँ लोटा दी जाती है और मैं सलाम हूँ उनका जवाब भी देता हूँ अब ये फीजिकल होता है क्या होता अल्लावलों हमको जो बताये गए अदीश से जो मिलता है ये मान का उनकी रूप को भी लोटाए जाता है उनकी रूप आती है उसके बादे सलाम का जवाब भी देते हैं ये भी अमको मिलता है ये अब दाउत की रिवायत है अधिस नमबर 241 कि अल्ला कि रसुल लगे लिए सलाम हो चाता है अब वो क्या है वो गेप काम हो लाए अल्ला हो वालू हो वाकिसे क्या है कि वाकी में फिजिकली उटके देते हैं ये अल्ला हो वालू हमें नहीं वालू हो जितना हमको बता है इतना तो ये होता है तो इसका इंकार नहीं कहा जा सकता तो थोड़ा सा आपस के अंदर कुछ चीजे हमसे मिश रहे जिसकी वज़े से हमारी एक दुस्य से अंडरस्टेनिंग नहीं मिल पाती है समझ नहीं पाते हैं तो इसको हमको इतना समझनी के जुरूत है तो केसे देते हैं तो हमें नहीं मालूं ये अल्लावालों ये हमारा काम नहीं है अल्लाव जय जाता है वेसे करता है और इसी तरह लेकिन ये इस तरह के दरूत के लिए खास मक्सूस कर लेना कि इतनी बार दरूत पढ़ा जाना तो जहां साबित है कि इतनी बार पढ़ना है तो वहां पढ़े अगर नहीं है तो आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकते हैं नहीं तो लोग क्या करता है कि अपनी मर्जी से दुरूद की महफिल इतनी बार पढ़ा जाएगा सवा लाग बार, इतनी लाग बार, इतनी बार सलाम तो ये साबित नहीं साबित वो करेंगे तो अजर मिलेगा आप unlimited करें ना unlimited करें हाँ लेकि तादाद मुतियन ना करें नहीं तो फिर वो बेदद में शुमार होता है और अल्ला कि रसुल ले सलम में दुरुद वसलाम तुम मुझे पर भेजा करो और फरिष्टे मुकरर हैं उससे पहुचा देते यानि फरिष्टे मुकरर हैं हर दुनिया के हर जगे पर और वो पहुचा देते तो फरिष्टे वाई कि मुकरर हैं कुरान में भी अल्ला ने का कि फरिष्टे जो तुम समझते हो ना कि तुम आज में हाथ उठा रहा हो हाथ मेरा हिल रहा है, मैं मुझसे बोल रहा हूँ मैं इसे हिल रहा हूँ, मैं बेटा हूँ तो मैं खुछ से नहीं बेटा हूँ यह फरिष्टे कुरान में ला ने का कि तुमसे खुद से नहीं होता यह फरिष्टे हमने मुकरर कर रहे हैं इतने फरिष्टे अल्ला ने फेला रहे हैं दुनिया के अंदर कि हर हर हमारे अमल पर फरिष्टे साथ में हम हाथ उठा रहे हैं फरिष्टे का साथ है वो उठवा रहे तो वो हमारे पीछे बेस वो है हमको दिखता नहीं इसलिए हम नहीं समझते लेकिन अल्णा ने कुरान में इसके तालुख से फर्माया कि हर चीज में तुम चल रहे हो अगे तुम बेटे के खुछ से नहीं बेटे फरिस्तों ने तुमको सारा देखे बेटाया इंदो किनार पर बच्चा रोड़ता है वह एक पर दिरे दीर होग यूंका गूरे सीडियों से हम गिर जाएं, हम सीडियों से गिर जाएं तो हमारे फिक्चर हो जाता है, बच्चा गिर जाएं आप देखें बच्चा नीचे जा गया कुछ नहीं, वापस खड़ा हो जाता है, बस थोड़ा सब होता है, उसको उठा ले तो हो चुप हो जाता है, कुछ नहीं हो, फरिष्टे रिफाज़ाद बच्चों की ज़्यादा रिफाज़ाद करते हैं तो फरिष्टे हर जगर पर मौझूद हैं वो रिफाज़ाद करते हैं तो जहां कहीं दुनिया में हम जाते हैं तो वो दरूद और सलाम जो उनको बेज देते हैं और Allah कुरूं अबुदाउद की रिवायत है अदिस नमबर 2042 कि ये लोगों तुम अपने अपने घरों को कब्रगाना बनाओ मतलब क्या है कब्रगाना बनाओ कि तुम अपने घरों के अंदर नमाज को पढ़ा करो नमाज पढ़ा करो अब मेरा नगे बनाने का मतलब वह है अगर आप मनमास नहीं पढ़ते हैं उस घर के ने नमास नहीं पढ़ी जाती है तो Allah कि Σवrese मौनलस्वाब। मामॉल बहुता है कि सुननत अल्ला के रसूल अवा करतेऩे थे फजर की सुननत तालूग से मिलता है घर पपढ़तें फिर मस्दी जाते थे यानि कि हर हर चीज चीज के अंदर जितना हम करते जाएंगे एगे इतनी फजीलइत उसके बढ़ते जाती है तो उसको कबर गाना बनाॉ यानि घर के अंदर नफिल नमाज पढ़ते रहा करो और मेरी कबर को ईदगा ना बनाना ईदगा उसको कहते हैं जहां लोग खुशी के लिए जमा होते हैं मिला लगाते हैं उसको कहा जाता है तो मेरी कबर गा को तुम ईदगा ना बनाना और मेरे उपर दरूद और सलाम पहुचा हो सामसे तक हुँचा जाता है यह भीम को अर्वाइद मलता हैं रविप से चाहिख एथा पहुंचा है यास नहीं कि वह ही जाकर法 पहर पहुछ Special बाद वह एपोच्छा एक पनसे जाते हैं न स्चाहिए को जियू सामसे किसकते हैं क्या है तो अल्लाग रसुलों ने उनके लिए बद्वा भी किये और वो बद्वा जो है उनको मिलता है अल्लाग रसुलों से फर्माते हैं सही तिर्मी जी की रिवायत है अदीश नंबर 3545 कि उस आदमी की खाक नाग जो है खाक आलू दो नाग कहा कहनी कि मिट्टी में मिल जा अंदर तो ये के उस वक्त कि किसकी खाक आलू दो कि जब मेरा नाव लिया जाए और मुझ पर दुरूद ना भेजी उसके लिए वही है खास कर क्या कौन सा नाम मुहम्मद स. अल्लाग रसुलों तो ये जब भी नाम आए तो हमको दुरूद भेजना लाजमी है ये तो उसक 1256 कि Allah на Max रसी सलम कि मिंबर को हजिर किया जाये मिंबर लाय गया अल्लाग रसुलों स वो मिंबर पर चाड़े और फिर उनने फरमाये जिएने पर कड़ए वो तीन बार तीन जिनों पर चड़कर कहा कि आमीन आमीन早 रसूल के लिए हलाकत हो बर्बादी हो कि उस आदमी के लिए हलाकत हो बर्बादी हो जो जिसके सामने मेरा नाम लिया जाए और मुझ पर दुरूद ना भेजे तो उन्होंने का जिब्रेल ने कि नभी नभी ﷺ कहो आमीन तो मैंने का आमीन तब देखे मलाइका के अंदर सबसे अफजल फरिष्टे अंबिया के अंदर सबसे अफजल रसूल और वो दुआ कर रहे हैं और आमीन वो कह रहे हैं कितनी बड़ी वही थे कि नाम लिया जाया था और कोई उसको ना पड़े तो दुरुद उनको बेजाया जाना चाहिए और इसमें एक और आता है कि रमजान पाए अपनी मख्विरत ना करवा सके तो उस पर भी आमीन कहा और एक और आता है कि जो अपनी माबाब को पाले और उनकी खिदमत करके अपनी मख्विरत ना करवा सके तो उसके लिए भी हलाका तो बर्बादी है तो दुरूद सलाम के भी इसमें हमको फजलत मिलती है और एक रिवायत में परमाएं कि वो शक्स बकील है और कंजूस है यह सुनन तिरमेजी की रिवायत है अदिस नमबर 3546 कि वो आदमी बकील और कंजूस है जिसके पास मेरा नाम लिया जाए और मुझ पर दुरूद सलाम ना भेज़े तो वो कंजूस आदमी है बकील आदमी है और दुरूद के अलफाज क्या है दुरूद के अलफाज वही है जो हम अजान के बाद हमको पढ़ने के लिए कह गए और ये सभी बुखारी के में आता है कि काप बिन रजी अलान फर्माते है ये जो पूचा गया तो उन्हें का कि दुरूद अबराईम ये है तो मुझ पर दुरूद इस तरह से बेजा करो तो ये अलफाज भी हमको पता दिये गए है और इसी तरह जो सलाम क्या है तो सलाम के अलफाज भी सिखा है सलाम के अलफाज भी सिखा है ये सभी बुखारी के रिवायत है अधिस नंबर 831 इबन मसूद रजी अलान फर्माते है कि अल्ला के रजी अल्लान फर्माते है नमाज से फारिग होकर हमसे फरमाया कि अल्ला सलाम है वो सलामती देने वाला है तुम में से कोई अगर नमाज पढ़े तो ये कहे, क्या कहे वो पूरे कलमात से कहा अतयातुलिल्लाहि वस्सलावातो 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 पूरे के पूरे कलमात बदनी और माली अबादत केवल अल्ला के लिए खालिस हैं सिप उसी अल्ला के लिए खालिस हैं कौन सी या जुबान से हम जो पढ़ रहे हैं जो बदन से हम उसमें शामिल है और इसी तरह जो है माली यानि हम अबादत जो कर रहे हैं, पिसाद उसमें खर्च कर रहे हैं, अल्ला के लिए खाली से नभी, आप पर अल्ला के ताला के रहमते हो, और सलामती हो, और हम पर और अल्ला के दूसरे नेक बंदों पर भी सलामती हो, यानि कितनी दूसरों पर भी, उन पर भी सलामती हो, औ मैं गवायि देता हूु कि Allah के सिवा कोई सचा मादृ नहीं और मैं गवाई देता हूँ कि Muhammad मैं गवायि असलम स्लाम पहाँ और भेजना हुआ हुआ, इसको कहते हैं सलाम भेजना, इसको कहा Зालम भेजना है इसको कहा जाता है, उसके बाद, फिर क्या करें नमाज के दर अपने तरीके उन्होंने इजात किये तो अब उसमें वह बहिजते तो मुझे इसमें तफसिलात रखने की जूरत नहीं यही कहना है कि अगर कोई चीजश साबीत है तो आप करें उसका अजल सवाब कोई नहीं साबीत है तो अजल सवाब उसका आपको नहीं मन मान नहीं तरीके से करेंगे तो वो सलाम नहीं पहुंचता है असल जो सलाम है वो ये पहुंचता है तो जिसने जो अगर इसमें दूसरे तरीके से बेशता है तो उसकी वो जाने उसका जवाब उसको देना है और क्योंकि इसलिए भी है क्योंकि ये पूरा पुरान नहीं पढ़ा तुमने कुछ के बाद उने कहा कि इसी है इतनी अबादत करते हैं तो हम तो भी ज़्यादा गुनेगार हैं वो तो अल्लाग रसुले सल्म हैं बक्षे बक्षा है जन्यत में अला मकाम है तो हम एक ने कहा कि हमेसा नमाज ही पढ़ता रहूँगा एक ने कहा में रोज़े ही रखता रहूँगा तो ये ये तमाम चीज़े उन्होंने कही तो अल्लाग रसुले सल्म को मालूम पढ़ा तो अल्लाग रसुले सल्म जाकर रखाएं कि वो फलाँ फलाँ लोग को ने और एक मजलिस अलग रसम जाकर वास किया कहा कौन लोग है जिन्होंने ये बात कही थी और मैं निका भी करता हूँ मैंने निका भी किये हैं और मैं सोता भी हूँ और मैंने रोजे भी रखे हैं और मैं इफ्तार भी करता हूँ और मैं सोता भी हो नमाज भी पढ़ता हूँ और जो अगर मेरी सुनत सेरास करें तो अगर कोई चीज हम अपनी दरफ से करेंगे तो अल्लाग इसमा फर्मा दिया वो अम्मे से नहीं का माना क्या है और लोगों ने अलग अलग बताएं कि हम में से नहीं है तो मुसलमानी नहीं या उम्मत में से नहीं अब कितनी बड़ी वो कितनी ज़्यादा वाली बात हो जाएगी कि उम्मत से खारीज हो जाए तो हमको इसके अंदर पिदत करने से बचना चाहिए किन वक्तों के अंदर दुरूद सलाम भेज सकते हैं तो वेसे तो कभी भी भेज सकते हैं कभी भी भेजा जा सकता है आप जब चाहें 2400 गंटे के अंदर कभी भेज सकते हैं कहीं से भी भेज सकते हैं लेकिन कुछ अफजल तरीके जो हदीस में हम को मिलते हैं वो यह है कि सबसे अफजल तरीका कि नमास के अंदर भेजा जाए नमास के अंदर कब? कि आपके जब नमास खत्म होने वाली आप बेड़ गए आकरी तशाओत के अंदर तब आप अतियाद पढ़ेंगे फिर आप दुरूद पढ़ेंगे तो यह सबसे अफजल तरीका उसके अंदर है कि उसके अंदर सलाम फेलने से पेले पेले भेज दिया जाए तब अल्ला करेंगे वाकी कोई अगर दुरूद और सलाम भेजना चाता है तो उसका तरीका क्या है? नमास पढ़ने पढ़ेगी अगर कोई नमास नहीं पढ़ता है और उसके बाल में वो कहता है में बेजा ही जा रहा हूँ जब तो फराइज पुरे नहीं कर रहा तो तीरी दूसरी इवादते कबोल नहीं होती तो सबसे अफजल तरीका यह है कि वो नमास के अंदर से बेजा जाएगा और इसी तरह जो है सहीत दिर्मिजी की रिवायत है अदिश नमबर 3476 कि एक शक्स आया और नमाज पढ़ी और दूआ मांगने लगा नमाज सलाम फिरा और दूआ मांगने लगा अल्ला की रसले लगा कि एक नमाजी कि तू नमाज पढ़ ले तो तो इसे ना कर तो बेठा रहे और फिर क्या कर Allah की तारीफ बयान कर तो सबसे ची तारीफ क्या है सुर फातिया अर्मदूल्ल्लाय रब बलायास उसके अलावा तमाम जो कुरान के अंदर जो भी आयत हैं और लगी तारीफ के जाएगी उसके बाद फिर से क्या क्या जाएगा कि उसके बाद फिर से वापिस दुरूद भेजी जाएगी और उसके बाद फिर से तारीफ अलागी की जाएगी तो ये क्या होगा सेंडविज बन जाएगा तो हमारी दुवा इसके रहा है और आया और नमास पड़ी और अल्ला कि रसे लिए इसको बहुत है उन्हें क्या किया कि तारीफ की और दुरूद बेजा और फिर दूआ मांगी तो अल्ला कि जो तू मांगे गा तैरी दूआ कबोल की जाए यह यह तरीका इससे हमको इसकी फजिरत मालूम पड़ती है दूआ की कबोलित के लिए क्या है कि दुरूद जरूरी है बिना दुरूद बेजे दूआ की कबोलित नहीं होती है और इसमें अफजल दूद जो हम पड़ सकते हैं वो क्या है अजान के बाद यह भी अफजल है कि अजान के बाद हम पड़ें यह जो है सही मुस्लिम की लेकिन अजान के पहले दुरूद यह नहीं मिलता है। कायम होगी और लोग उसी दिन मुझ पर कसरस से दुरूद बेजा करो यानि उसी दिन तुम मुझ पर कसरस से दुरूद बेजा करो इसी तरह जो है और कब बेज सकते हैं तो और कब बेज सकते हैं तो इबने माजा करिवायत है अदिस नमबर 791 कि जब आदनी मज्जित में धाकिल हो, तो मज्जित में धाकिल हो, उने से धाकिल होए तो वहाँ पर भैज सकता है, निकले तो भैज सकता है, यह भी अफजल जगे, या फिर जनाजागी दूसरी तगदबीर के अंदर दरूद इबराईए पढ़ी जा सकती है वहाँ पर भी जा सकता है इस तरह मजलिस जिस मजलिस के अंदर दरूद शुरू करी मजलिस अल्लाग के असलों में दूरूद सलाम भेजना चाहिए वालाग के इसके तालुक से तो उटे हुए जो मरा हुआ है सड़ा हुआ गदा उस पे से उटे है तो उसमें सराम और दूरूद तारीफ और अल्लाग के जो बिजना चाहिए और इसके अलावा जो है दस बार सुबह दस बार साम को यह भी फजीलत में आता है और यह सही जो है तबरानी की रिवायत है तो इससे भी बेजा सकता है इस तरह असुरे करेंशनला सलम को पाक नाम सुनने या लिखते समय भी हमको दूरूद बेजना है यह भी अफजल वक्त है हमने कोई वाज नसियत कर रहा है उसमें बोल रहा है पढ़ रहा है तो हम उसके अंदर भी जब लिखे तो भी बोलना है और लेकिन नहीं को भी बोलना हम कुछ लिख रहा है लेकिन रखे लोल रहा है किसी और पर धूरूद सलम की अलाओ कि सलम के बड़ पर नहीं ही एक तो सलम वो sido पर बेखे लेगी जो यहाँ पर दूरूद व सलम की बात की जा रही वेसा दूरूद तो सलाम अलाग रसुल्हें नहीं है इसके तालुक साहता है अबस रजी अलाणान फर्माते हैं वो कहते हैं कि नभी के अलावा किसी पर दुरूद ना भेजो हाँ मुसल्मान मर्दों और उड़तों के लिए इस्तक्फार तुम कर सकते हो यानि कोई भी अलाग रसुल्हें के बाद में चाहिए वो सहाबा हो तो उन पर हम सालाम अती एक अलग चीज है लेकि दुरूद और सलाम जो ऐसा मक्सूद जो अलाग रसुल्हें वेसा नहीं विज़ा है हम कहते हैं जरूर है सहाबा के लिए हम कहते हैं उनके लिए हम साथ में जो दुरूद के साथ में उनके लिए हम कहते हैं सहाबे अजमाई उसको सामिल कहते हैं और दूसरी के अतियात में भी आता है कि सलामती हो तो वो उसमें आ रहा है वो टी इसके अलावा लेकिन किसी के लिए इस तरह से केना जिस तरह अलागी रसुलाओं को तो बना किया गया है और उनके लिए तुम इस्तक्पार करो ये जो है किताब इसमाइल काजी ने इसको फजल उसलाद अलल बिदाहिदाया के अंदर इसको रिवायत किया है और हमें दुरूद असलाम का पोचाना चाहिए तो इसमें जो हदीश से साबी थे वो दुरूद जो सलाम है वो हमको पोचाना चाहिए हमारी बर्जी से अगर हम पढ़ेंगे तो अललाग रसुलाओं असलाम फर्माते है जिसने दीन में कोई ऐसा काम किया कि जो उसमें इसा नहीं है शरीयत में मौजूद नहीं है तो फिर उसका काम वो मर्दूद है इसको सवाब नहीं मिलेगा तो यह हमको इसमें मिलता है और इसी तरह अबू नईम की रिवायत है इसमें आता कि हर बिदत गुमराई है यानि कोई भी ऐसा काम गुमराई हो जाएगा और हर गुमराई का टिकाना जिए नहीं की आगए तो यह कि मनमाने अबादत थे हैं अगर हम करेंगे तो फिर वो बिदत में शुमार होगा तो यह दुरू और सलाम के तालुब से चन बाते रखी थी अलागी बहुत सारी इसकी फजिलत इसकी आती है तो चन बाते जो ज़्यादा ज़्यादा उसमें सही जो थी और जो अफजल थी वो मैंने रखने कोश़ी आखिए आखरे में लासे दुआ है जो कुछ कहा और सुना गया स्परमलकनिगी तुफ्य आता फरमाएं अल्लाँ जब तक जंदा रखे एमान पर जंदा रखे अल्लाँ जब मौत दे इस हाल में मौत दे अल्लाँ से राजियों अखिर दावाना Alhamdulillah Rabbil Alamin